आरकांटे वाले पेड़ें फल वाले हैं ही नहीं फल वाले इसलिए नहीं हैं क्योंकि हम प्रकर्दी को कुछ देही नहीं रहे वर्षा नहीं होगी या कि नहीं होगे तो वर्षा नहीं होगी दन पैदा नहीं होगा भुकमरी फैल जाएगी लोग खतम हो जाएगे कुछ बचेगा ही नहीं मैं और ज़्यादा आपको कुछ नहीं बोलता हुआ ऐसे हाँ जोड़के नवरात्रा की नौमी को ये प्रात्ना में कर रहा हूँ आप अपने अपने घरों में यग हवन आसे ही शुरू कर दे और कुछ बहुत ज़्यादा इसमें लगता नहीं है बस अभ्यास करने की बात है आमकी लकड़ियां इकटी मंगा लो थोड़ी दस किलो मंगा लो बहुत दिन चल जाएंगे और कुंड मंगा लो तामे वाला लोहे के पात्ल में हवन मत करना तो तामर का आप बना ले तामे का कुंड मंगा ले लकड़ी का सुरवा मिल जाता है वो ना मिले तो एक चमच लकड़ी में बांद लो सामिकरी बना लो सामिकरी बनाने की विदिये है कि जितना तिल है उसका आदा चावल है जितना चावल है उसका आदा जो है जो है उसका आदा चीनी है चीनी और इतना करके बुरा डाल लीजिए गुड का बुरा अदा डाल लीजिए और दादा जी को जगा दीजिए सब काम करने पड़ेंगे ये भी जरूरी काम है और घी इतना डालिए कि सामिगरी उड़े नहीं थोड़ा गया का कच्चा दूड डालने फिर घी डालने है इसमें मखाना बड़ा फायदा करता है चिरोंजी बड़ा फायदा करती है ये चीज़ें और गरीबी नासक वो और है तुकड़ा होता है चोटा-चोटा गिदी का इसमें माता जी का यग है तो इसमें लाल चंदन डालिए मादेब जी का है तो सफेज चंदन डालिए नाराण का है तो बेल गिरी जरू डालिए आज तो यग में बहुत सी चीज़ें डाली गई है बहुत बड़ी लिष्ट थी सामान या नहीं मिला तो बदा नहीं मासाब कहां मतुरा बतुरा गए थे लेने के लिए वो आचार जी ने तनी लंबी लिष्ट दे दी वो साब चीजें सर्व और शदी शामिकरी डाल करके फुर उसे यगे को तो मुझे वो कहते है महरा जी सामान नहीं मिल रहा है मैंने का हनुमान जी संजीवनी ले आये और तुम अगर तगर लेके नहीं आ पा रहे हो हाँ हनुमान तो संजीवनी ले आये इतनी दूर से तुम भॉन कर रहे हो अगर तगर नहीं मिलता मैं या नहीं मिलेगा तो दूसरी जगे मिलेगा कहीं तो मिलेगा तो कहा महराजी अब मैं लेके ही लोटूंगा मैंने का आदा गंटा यग वले ही लेट हो जाए दिक्कत नहीं है पस सामान की पूरी विवस्ता करिए बहुत सवानंद देखे मेरी खुद स्रद्धाए इन सब चीजों में भारी स्रद्धाए इसलिए ये हम आपके निमित्त आपके द्वारा आप से ये सब कराते रहते हैं इन सब चीजों का बड़ा असर होता है प्रकरती को हम देंगे तो प्रकृति निश्द रूप से हमारे लिए सोचेगी हमारा कल्यान करेगी प्रकृति मैया कहती है कि जो मैंने अपने नाम 32 वताए है यदि ये नाम कनेर के फूल से मेरे उपर चड़ाई जावे है मैया कहती है कनेर का फूल लाल हो लाल कनेर के फूल से मेरे उपर हर एक नाम पर एक लाल कनेर का फूल, ये स्वे मा बोली है, माता कहती है मैं आती प्रसंद हो जाती हूं, कनेर के फूल से मेरी यगी की वेदियों का पूजन किया जावे, मा कहती है, मा को दो फूल भारी प्रिये हैं, एक गुडेल का फूल और एक लाल कनेर मेरे उक्तनामों से लाल कनेर के फूल चड़ाते हुए सौ बार पूजा करें और ओम एमरीम कलीम चामुंडाई विच्चही जब करते रहें और पूआ हवन में डालें मा कहती है एक तो सबेत तिल वगेरा हो गया एक खीर बनवा लें और खीर में पूआ वो वाले पूआ जिसको गुलगुले कहते है तो इसको खीर में ऐसे डुआएं मैं मेरीम कलीम चामुंडाई मैया कहती है का हर अध्याए पर खड़े हो करके जज्मान आउती डाले जैसे अध्याए पूरा हो वे तो प्रमुख जिज्मान के लिए जो और भले ही सब बैढ़े रहे हैं जो उसका मुख जिज्मान है यग्यका प्रमुख जिज्मान है वो अध्याए पूरा होने पर खड़े हो करके आउती डाले बड़ा विदान है दुर्गा माता के यग्गिका